आगरा के खेरागढ़ थाना क्षेत्र में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हो गई। पुलिस की गोली लगने से एक बदमाश घायल हो गया। पुलिस ने घायल बदमाश के अलावा दो साथी बदमाश को गिरफ्तार कर लिया है।
पुलिस के कंधों का सहारा लेकर लंगड़ा कर चलता यह सातिर राजू है। राजू को पुलिस ने मुठभेड़ के दौरान पकड़ा है। जानकारी के मुताबिक थाना खेरागढ़ सैया रोड काली मंदिर के पास पुलिस को सूचना मिली थी प्रदीप उर्फ गंगे, जिस पर दस हजार रूपए का इनाम है। साथ में राजू वारदात को अंजाम देने की फराक में है। पुलिस एक्टिव हो जाती है, घेराबंदी करती है और पुलिस को देख बदमाश फायरिंग शुरू कर देते हैं। इसी बीच बदमाश भागने लगते हैं। पेट्रोल पंप के नजदीक बदमाश फिर से पुलिस पर फायरिंग करते हैं, ऐसा बताया गया है। जवाबी फायरिंग में राजू नाम के बदमाश के पैर में गोली लग जाती है। राजू नाम का बदमाश वहीं पर गिर जाता है, जिसे पुलिस गिरफ्तार कर लेती है। इसके अलावा दस हजार का इनामी प्रदीप और गंगे को भी पकड़ लिया जाता है।
आज दिनांक दस दस सितंबर 2024 को तड़के थाना खेरागढ़ को सूचना प्राप्त हुई कि क्राइम नंबर एक सौ चौवन बटे चौबीस के वांछित दस हजार इनामिया प्रदीप उर्फ गंगे व उसका साथी व भाई राजू भागने की फिराक में है। इस सूचना पर काली माता मंदिर के आगे पुलिस जहां चेकिंग कर रही थी, इन्होंने देखकर उस पर पुलिस पर फायर किया और भागते हुए रुदऊ पेट्रोल पंप के पास आए। यहां पुनः एक बार फिर उन्होंने पुलिस पर फायर किया। आत्मरक्षार्थ जवाबी फायर में पुलिस ने भी फायर किया, जिसमें राजू उम्र 35 वर्ष के पैर में गोली लगी, जिसे हिरासत में लेकर उसकी जीवन रक्षा प्रणाली को देखते हुए उपचार हेतु सीएचसी खेरागढ़ रवाना किया गया। व इसके भाई व साथी प्रदीप उर्फ गंगे को हिरासत में लिया गया है। वह आवश्यक वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
वारदात को अंजाम देने के लिए दोनों बदमाश जा रहे थे। पुलिस का कहना है भनक लगी और घेराबंदी कर ली। बदमाश के पैर में गोली लगी और बदमाश सड़क पर ही धराशायी हो गया। पिछले दिनों थाना खेरागढ़ क्षेत्र में खनन माफियाओं ने पुलिस पर गोली चला दी थी। तमंचे से गोली चली थी, पुलिस के गोली लगी थी। पुलिस सरगर्मी के साथ खनन माफियाओं पर लगाम लगाने में जुटी है। अन्य बदमाशों की भी तलाश में पुलिस जुटी है। Rakesh Kanaujia, SEA NEWS, Agra.